Good afternoon dear students, polytechnic libre learning में आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करने जा रहे हैं प्रोजेक्ट रिपोर्ट आपको किस तरह से बनानी है। जैसा कि आप जानते हैं polytechnic Diploma के अंतिम सेमेस्टर में प्रोजेक्ट वर्क होता है। तो प्रोजेक्ट वर्क में एक तो आपको मॉडल बनाना पड़ता है और मॉडल बनाने के साथ साथ जो आपका स्टैंडर्ड फॉर्मेट में जो फाइल होती है प्रोजेक्ट फाइल, वो बनाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। देखिए प्रोजेक्ट मॉडल तो आप बना करके संस्था में रख सकते हैं या अपने पास रख सकते हैं, लेकिन ये जो आपके द्वारा बनाई गई फाइल होती है वो हमेशा आपके साथ रहती है, जिसका आप इस्तेमाल कर सकते हैं जॉब इंटरव्यू के दौरान, या स्वयं को कभी आपका स्वरोजगार करने का इच्छा हुआ या आपका कोई उद्योग लगाने की इच्छा हुई तो आप उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इसको समझने के लिए हमारे दो पर्पस सॉल्व होंगे। एक तो प्रोजेक्ट रिपोर्ट के एलिमेंट्स कौन-कौन से होते हैं, यानी कौन-कौन से ऐसी हेडिंग्स हैं जो प्रोजेक्ट रिपोर्ट में हमको लिखनी होती हैं, कैसे लिखते हैं, किस हेडिंग के अंतर्गत हम क्या लिखते हैं। और दूसरा महत्वपूर्ण, जब कोई भी व्यक्ति, चाहे आप polytechnic का कोई स्टूडेंट हो, चाहे इंजीनियरिंग किया हुआ या कोई बी ए बी एस सी किया हुआ हो, तो वो आपको पता है उद्योग लगाने के लिए सबसे पहले एक फाइल तैयार की जाती है। तो वो इसी फॉर्मेट में तैयार की जाएगी, क्योंकि ये जो फॉर्मेट मैं आपको दिखा रहा हूँ ये MSME का एक स्टैंडर्ड फॉर्मेट है। और ये जो मैंने फाइल ली है तो एक सिंपल मैंने उससे टॉपिक से शुरुआत की है, पत्तल दोने एवं कप का निर्माण। और हिंदी में मैंने ली है क्योंकि ज़्यादातर जो हमारे छात्र छात्राएं हैं वो हिंदी भाषी हैं, इसलिए प्रोजेक्ट रिपोर्ट का जो तत्व है उसको समझने में उनको आसानी हो, तो हिंदी वाला फॉर्मेट मैंने लिया है। और एक आसान सा टॉपिक जैसे पत्तल दोना एवं कप निर्माण, वैसे आप सोचेंगे तो आपको लगेगा कि बहुत ही आपने आसान टॉपिक लिया है, लेकिन ये चीज़ें हमारे दैनिक जीवन से जुड़ी हुई उत्पाद हैं या चीज़ें हैं, तो इनको समझने में हमको आसानी रहेगी। इसी उद्देश्य से मैंने इस टॉपिक को चूज़ किया है आपको समझाने के लिए। तो आइए बच्चों हम शुरुआत करते हैं। सबसे पहले हम देख लेते हैं, तो हेडिंग जो है आपका वो है पत्तल दोने एवं कप का निर्माण, देखिए लिखा हुआ है कागज एवं पत्ती पर आधारित। तो इसमें उत्पाद है आपका पत्तल दोने एवं कप निर्माण, कागज एवं पत्ती आधारित, उपभोक्ता की मांग के अनुसार गुणवत्ता मानक रहेगा। 2010 में इस प्रोजेक्ट रिपोर्ट को तैयार किया गया था MSME के द्वारा। ये देखिए MSME जो आपका कानपुर में है इनका ऑफिस। तो ये MSME का फुल फॉर्म होता है micro small and medium enterprises, यानी हिंदी में कहते हैं सूक्ष्म लघु एवं मध्यम उद्यम। तो ये भारत सरकार का एक ए, संस्थान है, ए, उसके अंतर्गत छात्र छात्राओं को निःशुल्क इस तरीके की प्रोजेक्ट रिपोर्ट बना करके दे दी जाती हैं, ताकि कोई भी व्यक्ति यदि उद्योग लगाने का इच्छुक हो तो उसको बहुत मेहनत ना करनी पड़े और वो आसानी से प्रोजेक्ट रेडीमेड प्रोजेक्ट का प्रयोग कर सके अपने उद्योग को लगाने के लिए या फिर बैंकों से लोन लेने के लिए।
तो आइए अब हम मेन बात कर लेते हैं इस टॉपिक की जो हेडिंग है। मान लीजिए ये हमारा टॉपिक हो गया, ये फिक्स है। अब इस टॉपिक के अंतर्गत जो हमारा ये टाइटल हो गया, इसके अंतर्गत कौन-कौन सी मेन हेडिंग्स आएंगी, उन हेडिंग्स में क्या चीज़ लिखी जाती है, इसको हम आसानी से समझ लेते हैं। तो ये प्रोजेक्ट जो बना रहे हैं हमारे डिप्लोमा पॉलिटेक्निक के जो अंतिम वर्ष के छात्र छात्राएं या अंतिम सेमेस्टर के छात्र छात्राएं, उनको प्रत्येक हेडिंग को समझना और उसके अंतर्गत आपको कंटेंट क्या लिखना है वो यदि आप समझ लेंगे तो आपका टॉपिक कुछ भी हो सकता है, टाइटल प्रोजेक्ट का कुछ भी हो सकता है, आप उस प्रोजेक्ट रिपोर्ट को लिख पाने में सक्षम हो पाएंगे, मैटर को इंटरनेट पर ढूंढ करके उसको अरेंज कर पाने में सक्षम हो पाएंगे। तो सबसे पहला जो कोई भी प्रोजेक्ट रिपोर्ट होती है उसमें पहला आता है आपका प्रस्तावना, जिसको हम अंग्रेजी में कहते हैं इंट्रोडक्शन। तो इसमें जैसे पत्तल दोने कप का निर्माण हम कर रहे हैं तो आपको प्रस्तावना में क्या लिखना है कि देखिए पत्तल दोने कप का निर्माण शादी में, प्रीति भोज पार्टियों में, धार्मिक उत्सव, भंडारों में पत्तल दोने कप का प्रयोग कई वर्षों से प्रारंभ होता चला आया है और आज भी हो रहा है। तो इसका बहुतायत से प्रयोग होता है, डिफरेंट आइटम्स होते हैं। पहले के समय में आपको याद है कि ढाक के, महुआ के पत्ते जो होते थे उनकी प्लेटें बनाई जाती थी, दोने बनाए जाते थे, उनका गांव में इस्तेमाल होता था। लेकिन जैसे जैसे क्या है, जंगल भी एक तो खत्म हो रहे हैं, दूसरा हर कोई ये सब पत्ते वगैरह नहीं मिल पाते हैं, थोड़ा देखने में भी अच्छे लगते हैं, तो कागज़ और पत्ती का प्रयोग करके पत्तल दोने कप का निर्माण किया जा रहा है। तो यही सब चीज़ें इसमें पूरा का पूरा आपको दिखा देना है। देखिए सारा चीज़ इसको पढ़ेंगे ध्यान से, ये रिपोर्ट मैं आपको शेयर कर दूंगा, इसको आप पढ़ सकते हैं। तो वही सारी चीज़ें कि साधारण पत्ती हम कागज़ से बने उत्पादों में तरल व्यंजन है, हर तरह के आप इसमें वो कर सकते हैं। और यदि आप उसमें यह भी लिख दीजिए कि पॉलीथीन वालों का यदि हम प्रयोग करेंगे तो पॉलीथीन से गंदगी फैल सकती है, इसलिए कागज़ एवं पत्ती आधारित हम प्रयोग करना चाहिए। कागज़ का प्रयोग कर सकते हैं या स्टैंडर्ड आजकल नई नई मशीनें आ रही हैं, नए नए पदार्थ जो कि पर्यावरण फ्रेंडली हैं, यानी पर्यावरण को नुकसान नहीं पहुंचाते हैं, उन पदार्थों का प्रयोग हम ये पत्तल दोने या कप निर्माण के लिए कर सकते हैं। तो ये पूरा प्रस्तावना या इंट्रोडक्शन में इस तरीके की पूरी चीज़ें प्रोडक्ट के बारे में या फिर आपका जो टाइटल है उसके बारे में लिखा जाता है कि ये प्रोडक्ट ये है, ये यहाँ यहाँ यूज होता है, इतने समय से यूज होता रहा है, इसमें नई चीज़ हम ये करेंगे, क्या साइज रहेगा। जैसे देखिए रेलवे रे, होटलों रेस्टोरेंट में चाय एवं कोल्ड ड्रिंक के लिए आपको कप का प्रयोग किया जाता है, कप का साइज एक सौ पचास एम एल से तीन सौ एम एल के बीच होता है। इस तरह से आपको ये पूरा प्रस्तावना में लिख देना है। अगली बात आती है विपणन एवं प्रबंधन की। विपणन का मतलब है आप उसका सेल्स कैसे करेंगे, कहाँ बेचेंगे, मार्केट उसकी कहाँ पर है, मार्केट पोटेंशियल उसका क्या है, इसको कहते हैं। प्रबंधन यानी मैनेजमेंट कैसे करें, तो आपको पता है विपणन कहाँ होगा। भाई आपको ये बताना पड़ेगा कि उत्पाद हम बना रहे हैं तो हम बेचेंगे कहाँ, कहाँ इसकी आवश्यकता है। तो बताना है घरेलू उत्सव होते हैं, धार्मिक अवसर, शादी ब्याह होता है, रेलवे होटलों में कोई भी उत्पाद इस तरीके के होते हैं, उनकी मांग दिनों दिन बढ़ती जा रही है। तो इसमें कागज़ का बना होगा या पत्ती का बना होगा तो पर्यावरण को नुकसान भी नहीं पहुंचाएगा, ये आसानी से मिल भी जाता है, तो इनकी वजह से स्वरोजगार के अवसर बढ़ेंगे, कोई भी व्यक्ति आसानी से लगा सकता है। तो ये हमको ये बताना है कि इस उद्योग की भविष्य में प्रचुर संभावनाएं हैं।
ये हमको बताना है इसमें। अगला है उत्पादन लक्ष्य के बारे में। भाई कोई भी आप उत्पाद बना रहे हैं, मैन्युफैक्चरिंग कर रहे हैं, तो लक्ष्य क्या है, आप प्रतिवर्ष कितने जो नंबर ऑफ जो आपके ये जो आप बना रहे हैं उत्पाद, वो कितनी संख्या में उत्पादित करेंगे। जैसे दोने का आप दे ली, उत्पाद का नाम यहाँ लिख दिया, एक टेबल टाइप की बन जाएगी, दोना हो गया, पत्तल हो गया, कप हो गया, उत्पादन की मात्रा क्या रहेगी दोने की देखिए दो करोड़, या आपको जो लगता है, ये तो उदाहरण के लिए दिखाई गई, पत्तल साठ लाख, कप पचास लाख, और इनका मूल्य कितना होगा, यानी दो करोड़ यदि आप बनाएंगे तो मूल्य इतना होगा सोलह लाख, या फिर पत्तल आप बनाएंगे तो पंद्रह लाख, और जो कप होगा वो पच्चीस लाख के। इस तरह से आपको इसमें एक टेबल बना करके लिख देना है। तो इसमें उत्पादन लक्ष्य दिखाना है कि उत्पादन जहाँ पर इतना आप बेच सकेंगे और इतना आपका लक्ष्य रहेगा, इतना उत्पादन आप करके उसको मार्केट में सप्लाई करेंगे। अगला होता है आधारभूत परिकल्पनाएं, यानी इसको कहते हैं बेसिक एजम्पशंस। जब कोई भी इंडस्ट्री लगाई जाती है तो कुछ आधारभूत परिकल्पनाएं मानी जाती हैं, तो वो आधारभूत परिकल्पनाएं लगभग सेम होती हैं, प्रत्येक प्रोजेक्ट रिपोर्ट में वो पॉइंट्स लिखे जाते हैं। तो वो आधारभूत परिकल्पनाएं क्या होंगी, जैसे इकाई में प्रतिदिन जो यूनिट आप लगा रहे हैं, प्रतिदिन मान के चलिए कि आठ घंटे प्रति शिफ्ट में कार्य होगा। अब आप कितने शिफ्ट में कार्य करना चाहते हैं, एक ही शिफ्ट में होगा कि दो शिफ्ट में करना चाहते हैं, और एक संडे को हटाकर, छुट्टियों को हटाकर महीने में कुल कितने कार्य दिवस होंगे, तो पच्चीस लगभग मान लिया, चौबीस मान सकते हैं, छब्बीस मान सकते हैं। अगला है इकाई प्रोपराइटरशिप आधारित होगी। कई होते हैं ना, एक पार्टनरशिप बेसिस पर होती है, तीन चार लोग या दो लोग मिलकर के कर रहे हों, या आप अकेले अगर कर रहे हैं तो प्रोपराइटरशिप हो जाएगी। तो ये क्या, इसको बताना पड़ेगा कि इकाई जो यूनिट है वो प्रोपराइटरशिप होगी या पार्टनरशिप आधारित होगी। तीसरा है स्टाफ एवं श्रमिकों की मजदूरी स्थानीय स्तर पर प्रचलित दरों के आधार पर दी जाएगी। भाई आप स्टाफ रखेंगे, श्रमिक रखेंगे, डेली मजदूरों की आवश्यकता है तो कहाँ से लेंगे, उनकी मजदूरी क्या होगी, तो ये लिखना पड़ेगा कि जो भी स्टाफ और श्रमिक हम रखेंगे उनकी मजदूरी जो होगी वो स्थानीय जो दे होगी। भाई अलग अलग स्थानों में कई बार कहीं पर मजदूरी कम देनी पड़ती है, कहीं पर ज़्यादा देनी पड़ती है, तो वही अंतर हो सकता है। तो स्थानीय प्रचलित दर जो होती है उसके आधार पर दी जाती है। अगला है आपने ब्याज दर वर्तमान में प्रचलित तेरह प्रतिशत के आधार पर ली गई है। मान लीजिए आपने बैंक से लोन लिया होगा, कुछ सारा पैसा तो जमा पूंजी जरूरी नहीं कि आपके पास हो, तो क्या आपने कितने प्रतिशत ब्याज के आधार पर उसको माना है, तो तेरह प्रतिशत या चौदह प्रतिशत या सोलह प्रतिशत, एक अनुमान आप देख लीजिए, उसके आधार पर लिख देना है। पांचवा है मशीनों एवं उपकरणों की कीमत बाजार में वर्तमान दर के आधार पर ली गई है। जो मशीनें आप खरीदेंगे, जो उपकरण आप लगाएंगे, तो उनकी कीमत आपने कितनी मानी है, तो वर्तमान में पता कर लेना है कि ये मशीन कितने की मिलती है, उस आधार पर ही आपको अपनी फाइल में लिखना है। छठा है आपका कच्चे माल की कीमत भी बाजार भाव के अनुसार ली गई है। जो कच्चा माल आप खरीदेंगे, जैसे पेपर लगना है, पत्ती लगना है, तो वो आपको जो बाजार भाव होगा उसके अनुसार आपको खरीदना पड़ेगी, तो वो भी पता कर लिया जाता है जब हम इंडस्ट्री लगाने जा रहे होते हैं। सातवां है मशीनों, उपकरणों एवं कच्चे माल के आपूर्तिकर्ताओं के नाम व पते परियोजना के अंत में दिए गए हैं। जब हम कोई भी इस तरह का उद्योग लगाने जा रहे होते हैं, प्रोजेक्ट रिपोर्ट तैयार करने जा रहे होंगे, तो उसके बारे में पूरी जानकारी की जाती है कि कच्चा माल कहाँ से मिलेगा, सप्लायर कौन-कौन है, उनके फ़ोन नंबर क्या हैं, उनका पता क्या है, कहाँ से सप्लाई होगा, किस तरह से होगा, कीमत क्या होगी, सारी जानकारी की जाती है। और वो आपूर्तिकर्ताओं के नाम व पते भी अंत में दिए रहते हैं, जो कि इस रिपोर्ट में भी अंत में दिया गया है, जो मैं अभी आपको दिखाऊंगा। तो चार हो गया। अब अब बात आ जाती है पांचवा बिंदु है क्रियान्वयन प्रक्रिया, यानी एग्जीक्यूशन प्रोसेस। अब आप सोचिए कोई आप उद्योग लगाने जा रहे हैं तो एक प्रक्रिया होगी ना, आप प्रोजेक्ट रिपोर्ट बनाना शुरू करेंगे, फिर लोन के लिए अप्लाई करेंगे, कुछ आपको सारी चीज़ों के कच्चा माल खरीदने की प्रक्रिया होगी, बिजली का कनेक्शन लेंगे, ज़मीन तलाशेंगे, किराए का मकान तलाशेंगे, इस तरह से मशीन उपकरण खरीद करके स्थापना करेंगे। तो उसी को मतलब प्रोसेस में कितना दिन लग सकता है, किस किस प्रोसेस में, इस तरह से टोटल कितने दिन होंगे, ये आपको लिखना जरूरी होता है। इसको कहते हैं क्रियान्वयन प्रक्रिया या एग्जीक्यूशन प्रोसेस। जैसे परियोजना रिपोर्ट निर्माण, मान लीजिए आप जो जो रिपोर्ट बना रहे हैं प्रोजेक्ट की, उसमें तीस दिन लग सकता है एक माह। भूमि भवन इत्यादि के चयन में आपको पंद्रह दिन लग सकते हैं। इकाई का पंजीकरण कराने में सात दिन लग सकते हैं। बिजली के कनेक्शन हेतु आवेदन करेंगे तो एक महीने में आपको मिल जाएगा, आप मान सकते हैं। वित्तीय सहायता हेतु बैंकों को आवेदन आपको तीन महीने या नब्बे दिन लग सकते हैं। मशीनों उपकरणों में कच्चे माल हेतु कोटेशन जारी करेंगे तो उसमें एक महीने का समय लग सकता है। स्टाफ इत्यादि की चयन प्रक्रिया में पंद्रह दिन लग सकते हैं। मशीनों उपकरणों की स्थापना में बीस दिन लग सकते हैं। कच्चे माल की आपूर्ति में दस दिन लग सकते हैं। उत्पादन करने में सात दिन लग सकते हैं। तो ये सारी चीज़ों को मिलाकर के आपको लिखना है कि उपरोक्त कई कार्य साथ साथ भी किए जाएंगे तथा सभी कार्य अनुमानतः छः माह में पूर्ण हो जाएंगे। यदि आपको लगता है कि पाँच माह में पूर्ण कर लेंगे तो पाँच कर दीजिए, सात माह में, आठ माह में आपको लगता है तो आठ माह में, तो जनरली छः माह में ही पूर्ण कर ली जाती हैं सारी प्रक्रियाएं। और ये सारी कई सारी प्रोसेस साथ साथ में चलती रहती हैं पैरेलल तरीके से। अगला जो महत्वपूर्ण बिंदु है वो आता है हेडिंग तकनीकी पक्ष, इसको कहते हैं अंग्रेजी में टेक्निकल एस्पेक्ट। इसमें जो मेन चीज़ आती है जो मैन्युफैक्चरिंग से संबंधित है कि मैन्युफैक्चरिंग यदि आप उत्पादन कर रहे हैं किसी उत्पाद का तो उसकी प्रोसेस क्या है, कौन सी प्रक्रिया आप अपनाएंगे, कौन सी मैन्युफैक्चरिंग टेक्निक आप अपनाएंगे, कौन कौन से स्टेप होंगे। भाई Dona Pattal बनाना है तो कागज़ आप लेंगे, मशीन में उसको लगाएंगे लगाएंगे, हो सकता है कोई पहले से उसकी प्री प्रोसेसिंग करनी पड़ती हो, फिर बन करके निकलेगी, फिर कुछ और पोस्ट आपको ट्रीटमेंट करना पड़े। इस तरीके की पूरी प्रक्रिया क्या है, पूरा ब्लॉक डायग्राम बना के आप वर्णन कर सकते हैं, मशीनों के चित्र इसमें दिखा सकते हैं। तो ये सारा विनिर्माण विधि यानी मैन्युफैक्चरिंग मेथड इसमें आता है, जो कि आता है टेक्निकल एस्पेक्ट में या तकनीकी पक्ष में। तो ये पूरा बता देना है कि कौन कौन सी चीज़ है आप खरीदेंगे, मशीन कैसी होगी, उनका प्रोसेस क्या होता है, भाई हीटर में जाएगा, मोल्ड करेगा, वो ऐसे डिजाइन बना देगा, ये सारी चीज़ इसमें लिखेगा। और एक बार में कितने कितने सेट पीस होगा, सौ सौ के होंगे कि दो दो सौ के बन के निकलेंगे, ये सारी चीज़ इसमें लिखी जाती है। चित्र भी इसमें बना सकते हैं, इसमें नहीं बनाया गया है क्योंकि टेक्निकल इसमें ये तो कोई किसी भी व्यक्ति के लिए है ना, लेकिन अगर polytechnic का एक इंजीनियर अगर बना रहा है तो उसको पूरा उसको चित्र सहित दिखा सकता है।
गुणवत्ता निर्माण कई बार होता है, बहुत सारे उत्पाद ऐसे होते हैं जिनमें आपको जैसे मान लीजिए आईएसआई का मार्क लेना है या कोई और इस तरह से बीआईएस मार्क है, ये ज़रूरत पड़ती है, तो गुणवत्ता निर्माण में किस मानक का आप प्रयोग कर रहे हैं ये भी दिखाना ज़रूरी होता है। जैसे आप खाने पीने का सामान यदि कोई उत्पादक कर उत्पादन करना चाहते हो तो एफएसएसएआई आपने नाम सुना होगा, उसका ज़रूरी है लाइसेंस लेना, तो वो आप इसमें दिखा सकते हैं कि भाई एफएसएसएआई का लाइसेंस लेकर के हम इसमें निर्माण, तो गुणवत्ता निर्माण में आ जाएगा। इसी तरह से बहुत सारे उत्पाद होते हैं, सबके अलग अलग मानक होते हैं, उनकी जानकारी करके इसमें दिखाना रहता है कि ये मानक हम फॉलो करेंगे या पालन करेंगे। प्रदूषण नियंत्रण, कई सारी जो इकाई यूनिट्स होती हैं, इंडस्ट्री होती हैं जो प्रदूषण फैलाती हैं, तो उनके लिए प्रदूषण नियंत्रण का सर्टिफिकेट लेना पड़ता है, बिना उसके आप नहीं लगा सकते, धुआं निकल रहा है, चिमनी लग रही है। लेकिन कई सारी इकाई होती हैं जो प्रदूषण नहीं फैलाने वाली में होती हैं, तो उसके अंतर्गत इसको लेने की ज़रूरत लाइसेंस नहीं होती है। विद्युत भार कितने किलोवाट का कनेक्शन लेंगे, पंद्रह किलोवाट, पाँच किलोवाट, दस किलोवाट, जितने का है वो विद्युत भार आप दिखा सकते हैं। अब सबसे महत्वपूर्ण आता है ये टेक्निकल एस्पेक्ट हो गया यानी तकनीकी पक्ष, उसके बाद सबसे महत्वपूर्ण है वित्तीय पक्ष, यानी इसको कहते हैं अंग्रेजी में फाइनेंशियल एस्पेक्ट। इसमें पूरा का पूरा जो भी खर्चा होता है, चाहे वो आपका स्थायी रूप से हो, एक बार आपने किया हो, और जो लगातार हर महीने खर्च होते रहते हैं या प्रत्येक सप्ताह खर्च होते रहते हैं, वो सारे आते हैं। चाहे वो पारिश्रमिक दरें हों यानी स्टाफ का वेतन हो, चाहे मजदूरों का वेतन हो, सारा चीज़ आता है। जैसे वित्तीय पक्ष में देखिए, जो मतलब जिस जिस में आप पैसा लगाते हैं वो सारा चीज़ें टेबल बना बना करके लिखी जाती है। जैसे भूमि एवं भवन आपने लिया तो मान लीजिए आपने किराए पर लिया, ये अब आपके पास खुद का है या ज़मीन खरीदी हुई है पहले से, तो आप वो दिखा सकते हैं। इसमें माना है कि 300 वर्ग मीटर का किराए पर लेंगे तो प्रति माह पाँच हज़ार का लगेगा, हो सकता है दस हज़ार का लगे, किसी को पचास हज़ार का, तो जो जिसका है वो लिख सकता है। खुद का है तो इसमें आप दिखा सकते हैं कि भाई खुद का ज़मीन है और मुझे इतना एक दो कमरे बनाने में इतना रुपये का खर्च आएगा, उसको आप दिखा दीजिए। मशीनरी एवं उपकरण में जितनी मशीनें आप खरीद रहे हैं वो सारे मशीन उपकरण का नाम, क्रम संख्या हो जाएगा, मशीन उपकरण का नाम, कितनी संख्या में, एक मशीन का हो सकता है दो तीन आप खरीदना पड़े, एक ही मशीन दो तीन यूनिट आप खरीदें या एक ही खरीदें, तो संख्या यहाँ हो जाएगी। फिर मूल्य है, मान लीजिए दो हैं, जैसे hand press single die machine है, दो ली, एक दस हज़ार की है तो दो कितनी हो जाएंगी, बीस हज़ार की, तो कुल धनराशि यहाँ लिख दिया जाता है मल्टीप्लाई करके। एक है तो कोई बात नहीं, एक ही, तो जो जो मशीन है लाइन से लिखी जाती है, फिर लास्ट में उनको जोड़ दिया जाता है, उनका योग कर दिया जाता है इस तरह से यहाँ पर। तो ये टेबल आपको समझ में आ गई मशीन उपकरण के लिए। अब कार्यशील पूंजी यानी प्रति माह भाई क्रियाशील पूंजी आपको जो जैसे स्टाफ एवं लेबर पर खर्च करना है, और दूसरा कार्यशील पूंजी में कच्चा माल आता है, तो स्टाफ एवं लेबर में आएगा मैनेजर रखा, सुपरवाइजर कितने रखे हैं, संख्या क्या है और योग कितना हो जाएगा, अकाउंटेंट क्लर्क रखा है, वॉचमैन, चौकीदार, कुशल कारीगर, अकुशल कारीगर कितनी संख्या में है, इतने से मान के ये तालिका में हम पूरा का पूरा इस तरह से सारी चीज़ों को दिखा देते हैं और ये पूरा हम टोटल यहाँ पर ऐड कर देते हैं।
अब ये जो आपका ये जो कार्यशील पूंजी है, इसमें कच्चा माल भी आता है भाई, हर महीने आप कितने दिन का खरीद रहे हैं प्रति माह के लिए ये लगा लीजिए, मोटा कागज़ कितना लग रहा है, मात्रा क्या है, इतने किलो लगेगा और प्रति किलो आठ रुपये है तो आठ गुणे इतना कर दोगे तो इतना पैसा आ जाएगा लगेगा। पॉलीथीन सीट कितनी यूज कर रहे हो, poly coated paper, printing dye, chemical material, सारा चीज़ यहाँ लिख करके फिर इसको यहाँ जोड़ देते हैं। उसके अलावा उपयोगिताएं, भाई प्रति माह बिजली पानी में भी तो खर्च होता है आपका, तो उपयोगिताओं में कितना खर्च हो रहा है भाई, बिजली आप पाँच हज़ार यूनिट खर्च कर रहे हो, एक यूनिट इसमें चार रुपये लगा है, बहुत पुराना है, आज के समय में सात आठ रुपये जो भी है मार्केट दर, उसको करके यहाँ मल्टीप्लाई कर दीजिए। पानी का कितना आ रहा है, हो सकता है पाँच सौ, हज़ार, दो हज़ार जो भी आए वो यहाँ लिख दीजिए, तो मान लीजिए हो गया बीस हज़ार पाँच सौ। अगली बार है अन्य खर्चे प्रतिमाह कुछ होते हैं, जैसे स्टेशनरी का, टेलीफोन का, डाक का, बीमा का और इस तरीके से डिस्पेंसरी का, तो ये खर्च होते हैं वो इसमें हम दिखा देते हैं, ये अन्य खर्चे में आते हैं। प्रतिमाह खर्च होती, किराया लग गया, स्टेशनरी, डाक खर्च, टेलीफोन, मरम्मत, रख रखाव, ट्रांसपोर्ट खर्च, बीमा, विविध खर्च जो होते हैं सब मिला करके यहाँ पर योग कर दिया जाता है कुल। अब कुल कार्यशील पूंजी प्रतिमाएं, अब सबको देखी जो टेबल चारों बनी थी उन सबको अलग अलग जोड़ ली, यानी स्टाफ एवं लेबर में कितना लगा पैंसठ हज़ार पाँच सौ पचास, कच्चा माल में दो लाख बासठ हज़ार छः सौ पचास, उपयोगिताओं में बीस हज़ार पाँच सौ, अन्य खर्चे दस हज़ार, इस तरह से कुल कार्यशील पूंजी जोड़ करके यहाँ लिख दी तीन लाख अंठावन हज़ार दो सौ। तो कुल कार्यशील पूंजी जो स्टैंडर्ड रिपोर्ट बनाते हैं तीन माह के लिए आगणन किया जाता है, तो ये जो एक माह के लिए किया फिर उससे तीन से मल्टीप्लाई किया तो तीन माह के लिए आ गया। तो बैंक वाले ये मांगते हैं कि तीन माह के लिए आगणन करके दीजिए, इसलिए इसमें इसमें तीन माह के लिए उसको आगणन कर लिया जाता है पहले से ही, उसी हिसाब से पूंजी हम तैयार रखते हैं। कुल पूंजी निवेश कितना हो गया, तो अब ये स्थायी पूंजी जो आपका खर्च हुआ और जो आपका कार्यशील पूंजी लगी तो दोनों को जोड़ देना, तो कुल पूंजी निवेश कितना हुआ, स्थायी पूंजी और कार्यशील पूंजी तीन माह वाली, तो ये बारह लाख पैंतालीस हज़ार ये हुआ और दस लाख पचहत्तर हज़ार ये हुआ, तो टोटल हो गया तेईस लाख बीस हज़ार रुपये। उसके बाद हम बात कर लेते हैं मशीनरी उपयोग। मशीनरी जो आपका योग उसमें होता है, तो एक आपने देखा मशीन पर मूल्यह्रास यानी डेप्रीशिएशन कहते हैं, यानी कॉस्ट में कमी आती जाती है, तो वो भी लगा करके सारा का सारा कि कोई मशीन है तो कितना उत्पादन करेगी, कितने दिन चलेगी, किस उत्पादन क्षमता से कार्य करेगी, वो सारा ये टेबल में कुल उत्पादन लागत वार्षिक कितनी आएगी, बिक्री से कुल आय कितनी होगी, भाई आपने बनाया तो कितना खर्च आया, अब आप उसको बेच रहे हो किस रेट से इतनी यूनिट तो कितना आएगा, उसको दर्शाना जरूरी रहता है। तो ये देखिए इसमें बना दिए बिक्री से कुल आय वार्षिक, तो इतनी हमको हो जाएगी। मान लीजिए दो ने आपने इतने पीस बनाए, इतने रुपए प्रति पीस बेचे तो इतने का बिका, पत्ताला आपने बनाए इतने का बिका तो टोटल इतना हो गया, पेपर इतने साइज के बनाए इतने पीस बेचे इतने रुपए प्रति दर के हिसाब से तो इतना हो गया, तो टोटल इतने का आपने बेचा। इस तरह से मुनाफा भी निकाला जाता है। ये नीचे आ गया, इसको हम फिर से वहीं पर ले चलते हैं।
तो एक जो सबसे बड़ा महत्वपूर्ण होता है बिक्री से कुल आय आने के बाद इसको हमको निकालना पड़ता है, जो कुल लाभ आना चाहिए कि कितना हमको लाभ कमाएंगे, क्योंकि लाभ भाई कोई भी आदमी उद्योग लगा रहा है तो लाभ के लिए लगा रहा है, यदि लाभ नहीं मिलेगा तो कोई उद्योग क्यों लगाएगा। तो लाभ मुनाफा आकलन बहुत ज़रूरी है निकल करके आई कि इतना लाभ होगा, उसमें थोड़ा बहुत बदलाव हो सकता है, लेकिन सटीक जितना आप सही आकलन करेंगे उतना ही आपको मुनाफा होगा, गलत आकलन कर लेंगे तो हो सकता है घाटा हो जाए। इसलिए इसमें बहुत चीज़ें ये सब आपको ध्यान रखनी है। फार्मूले रहते हैं, लाभ प्रतिशत बिक्री पर लाभ प्रतिशत निकालने का वार्षिक, कुल पूंजी निवेश पर लाभ प्रतिशत वार्षिक निकाला जाता है, ये लगा करके सबसे महत्वपूर्ण कहलाता है break even point. Break even point निकाला जरूर जाता है, चित्र बनाया जाता है, polytechnic Diploma की सभी ब्रांच में इसको पढ़ाया जाता है, जैसे आईएमईडी सब्जेक्ट हो गया उसमें पढ़ाया जाता है। तो ब्रेक इवन पॉइंट या समखंडन विश्लेषण कहते हैं या लाभ अलाभ विश्लेषण कहते हैं, मतलब ऐसा बिंदु होता है जहां तो जहां ना तो उद्योग को लाभ हो रहा होता है और ना हानि हो रही होती है। तो ये निकालना बहुत ज़रूरी होता है। वो बिंदु जब आता है तो उससे आगे बढ़ेंगे तो लाभ होगा, उससे कम करें रहेंगे तो हमको अलाभ होगा या हानि होगी। तो ये इसका विश्लेषण करना बहुत ज़रूरी होता है, इसका सूत्र होता है और ये सूत्र की सहायता से हम समखंडन विश्लेषण या लाभ अलाभ विश्लेषण या ब्रेक इवन पॉइंट हम निकालते हैं। तो ये नियत लाभ लागत निकाल लेते हैं वार्षिक जितनी आती है, उसके आधार पर हम क्या करते हैं, इसको ये जो सूत्र है वो हम लगाते हैं। जैसे यहाँ पर आप देखिए ये है, ए, ये है <clears throat> ये आप देखिए इसको नियत लागत यहाँ पर आई गुणे सौ का कर देते हैं और नीचे लगेगा बटे में रहेगा नियत लागत प्लस लाभ। तो ये नियत लागत निकाल लीजिए, लाभ निकाल लीजिए और गुणा सौ का कर दीजिए, प्रतिशत में आपका ये आ जाएगा लाभ अलाभ विश्लेषण। उसके बाद सबसे दसवां जो पॉइंट है जो मैंने शुरू में आपसे बताया था कि जो कच्चा माल या मशीनरी है कहाँ से खरीदेंगे, उनके नाम और पते रहते हैं। तो कच्चा माल आपूर्तिकर्ताओं के नाम पते मोबाइल नंबर सब लिखे जाते हैं। जैसे मेसर्स आशीर्वाद ट्रेडिंग कंपनी से खरीदेंगे, कानपुर में है कोई, मेसर्स करणदीप एंटरप्राइजेज है, कहाँ पता है, क्या मोबाइल नंबर है, सारा लिखे जाते हैं। आठ दस बारह पंद्रह जितने आप लिख सकें, जितना आप पता कर सकें, सारा उसमें लिखे जाते हैं। तो ये था बच्चों फाइल का बिल्कुल प्रारूप, हिंदी में शुद्ध मैंने आपको समझा दिया। नेक्स्ट टाइम मैं एक अंग्रेजी का प्रारूप भी समझा दूंगा, सेम सारी वही चीज़ें हैं। आपको बिल्कुल सार समझ में आना चाहिए कि कोई हेडिंग अगर हम लिख रहे हैं तो वो हेडिंग का मतलब क्या है, उस हेडिंग के अंतर्गत हमको क्या कंटेंट आपको लगाना है। तो सारे कंटेंट को इन्हीं मेन हेडिंग्स के अंतर्गत व्यवस्थित करना है। इससे आपका डिप्लोमा का प्रोजेक्ट भी आपका कंप्लीट हो जाएगा, साथ में आप इन उद्योगों के अनुरूप स्टैंडर्ड फॉर्मेट में प्रोजेक्ट बना पाने में सक्षम हो पाएंगे, क्योंकि ये सबसे महत्वपूर्ण चीज़ होती है बैंकों से लोन लेने के लिए या फिर किसी सरकारी योजना का लाभ लेने के लिए या फिर उद्योग को लगाने के लिए। तो ये अगर आप बना लिया तो आप समझ लीजिए कि बहुत आप ए, काम के आदमी हो गए। कई बार किसी स्टूडेंट के मन में प्रश्न आ सकते हैं कि अरे हमें तो उद्योग लगाना नहीं तो हम क्यों सीखें, क्यों बनाएं। ये सबसे बड़ी गलतफहमी होती है। आप डिप्लोमा कर रहे हैं तो आपको नॉलेज पूरा होना चाहिए। आपको नॉलेज होगा तो आपके घर में कोई भाई बहन है, कोई जान परिचय का है, वो कम पढ़ा लिखा है, उसको नहीं आता है, तो आप टेक्निकल रूप से साउंड हैं, दक्ष हैं, आप उसकी हेल्प कर सकते हैं। आप बता सकते हैं कि भैया आप ये इंडस्ट्री लगा रहे हो तो प्रोजेक्ट रिपोर्ट मैं आपको बताता हूं कि कैसे बनना है। वो कहलाएगा polytechnic Diploma किया हुआ स्टूडेंट कि टेक्निकली कितना साउंड है और देखिए प्रोजेक्ट रिपोर्ट कैसे उसकी अपने भाई की हेल्प कर दिया, अपने जानने वाले की, अपने पड़ोसी की, गांव वाले की, अपने फ्रेंड की हेल्प किया और पूरी रिपोर्ट बनवा कर रख दिया, पूरे एक एक कॉन्सेप्ट को समझा दिया। तो वो आपका बड़प्पन होता है और वो होता है टेक्निकली साउंड स्टूडेंट जो डिप्लोमा किया हुआ है, जो असली स्टूडेंट होता है। तो बच्चों उम्मीद करता हूं कि आपको ये प्रोजेक्ट रिपोर्ट बनाने का जो पूरा तरीका मैंने बताया, जो रिपोर्ट समझाई, आपको समझ आई होगी। इसी तरह के उपयोगी वीडियो के साथ मैं फिर आपसे नेक्स्ट टाइम मिलूंगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि इसी तरह के उपयोगी अपडेट आप तक पहुंचते रहें। तो आज के लिए इतना काफ़ी है। नेक्स्ट वीडियो में फिर आपसे मिलता हूं, तब तक के लिए थैंक यू वेरी मच। आप सभी का दिन शुभ हो।